आज washing machine लगभग हर घर की ज़रूरत बन गई है। मार्केट में कई तरह की washing machine मौजूद हैं। इसमें सेमी ऑटोमेटिक और फुली automatic washing machine शामिल हैं। फुली ऑटोमेटिक में भी दो कैटेगरी टॉप लोड और फ्रंट लोड शामिल हैं। washing machine खरीदते समय कंफ्यूजन होता है कि कौन सी washing machine खरीदें। इसी कंफ्यूजन को दूर कर रहे हैं। ये मशीनें सस्ती छह हजार रुपये से शुरू होती हैं, इसलिए ज़्यादातर घरों में इन्हीं washing machine का इस्तेमाल होता है। इसमें दो ड्रम टब लगे होते हैं। पहले ड्रम में कपड़े धोए जाते हैं तो दूसरे ड्रम में कपड़े सुखाए ड्राई जाते हैं। इस मशीन में कपड़े धोने का तरीका इस प्रकार होता है कि कपड़े धोने वाले ड्रम में पहले पानी, फिर सर्फ डिटर्जेंट पाउडर डाला जाता है। इसके बाद कपड़े डालकर मशीन को ऑन कर दिया जाता है। यह मशीन साइज में कुछ बड़ी होती है, इसलिए जगह कुछ ज़्यादा घेरती है। चलती मशीन के बीच में भी धोने के लिए कपड़े ड्रम में डाल सकते हैं। मशीन में पानी खुद ही भरना और निकालना पड़ता है। शर्ट के कॉलर या कपड़ों पर लगे गहरे दाग साफ नहीं हो पाते। इसके लिए कपड़ों को मशीन से निकालकर उन पर ब्रश करना पड़ता है। कपड़ों की सफाई भी बहुत अच्छे से नहीं हो पाती। एक ड्रम में कपड़े धुलने के बाद दूसरे ड्रम में डालने पड़ते हैं, जिसमें कुछ मेहनत करनी पड़ती है। इससे समय खराब होता है। फुली automatic washing machine. ये मशीन कुछ महंगी दस हजार रुपये से शुरू होती है। इनमें एक ही ड्रम लगा होता है, उसी में कपड़े धुलते हैं और सूखते हैं। इस मशीन में कपड़े धोने का तरीका इस प्रकार होता है कि इसमें एक बार कपड़े डालने के बाद यह मशीन अपना पूरा काम खुद कर देती है। ड्रम में पहले पानी और फिर सर्फ डालकर कपड़े डाले जाते हैं। इनका आकार छोटा होता है, कम जगह घेरती हैं। मशीन में एक बार कपड़े डालने के बाद कपड़े पूरी तरह धुलकर और सूखकर ही बाहर निकलते हैं। हाथ से कपड़ों को बिल्कुल नहीं धोना पड़ता, इससे काफी समय बचता है। इनमें सेमी automatic machine की अपेक्षा कपड़े धोने में 30% से 40% तक पानी की कम खपत होती है। साथ ही सेमी automatic machine की अपेक्षा कम बिजली खर्च होती है। इनमें कपड़े गोल गोल और सेमी automatic machine की अपेक्षा तेजी से घूमते हैं, जिससे कपड़े अच्छी तरह साफ होते हैं। टॉप लोडिंग washing machine. इसमें कपड़े डालने वाले ड्रम का मुंह सेमी automatic machine की तरह ऊपर की ओर होता है, इसलिए इसे टॉप लोडिंग मशीन कहते हैं। इस मशीन को चलाने के बाद भी इसमें अतिरिक्त कपड़े, पानी और डिटर्जेंट डाल सकते हैं। कपड़े धोते समय बीच में ही बिजली चली जाए तो कपड़ों को बाहर निकाल सकते हैं। कपड़े धोने के लिए कुछ कंपनियां गर्म पानी या भाप का भी इस्तेमाल करने की सुविधा देती हैं। इस मशीन की शुरुआती कीमत दस हजार रुपये के आसपास है। फ्रंट लोडिंग washing machine. इस मशीन में एक बार पानी, सर्फ और कपड़े डालकर चलाने के बाद इसमें एक्स्ट्रा पानी, सर्फ और कपड़े नहीं डाल सकते। कपड़े धोने के लिए इसमें पानी को गर्म भी किया जा सकता है। साथ ही भाप से कपड़े धोने का भी ऑप्शन मिलता है। इसमें कपड़े बहुत अच्छे तरीके से साफ होते हैं। हालांकि इसमें कपड़े डालने के लिए बहुत झुकना पड़ता है। कपड़े धोते समय बीच में ही बिजली चली जाए तो कपड़ों को बाहर नहीं निकाल सकते।
इन मशीन की शुरुआती कीमत सत्रह हजार रुपये के आसपास है। quality पता चलने के बाद अब सवाल आता है कि कितनी बड़ी washing machine खरीदें। washing machine की क्षमता को किलोग्राम में मापा जाता है। ये मशीनें पाँच किलोग्राम से लेकर नौ या इससे ज़्यादा किलोग्राम तक की क्षमता में आती हैं। घर के सदस्यों की संख्या के मुताबिक इन्हें खरीदना चाहिए। जानें आपके लिए कौन सी मशीन रहेगी सही। फैमिली मेंबर क्षमता एक से दो, पाँच से छः किलोग्राम, तीन से चार, छः दशमलव पाँच से सात किलोग्राम, पाँच से छः, सात दशमलव दो से आठ किलोग्राम, छः से ज़्यादा आठ दशमलव पाँच से नौ किलोग्राम। washing machine खरीदते समय उसके आरपीएम यानी रिवॉल्यूशन पर मिनट को भी चेक करें। यहाँ आरपीएम का मतलब है कि मशीन का ड्रम कपड़े धोने के लिए एक मिनट में कितनी बार घूमता है। जिस मशीन का आरपीएम जितना ज़्यादा होगा, वह कपड़ों को उतने ही अच्छे से साफ करेगी। हालांकि आरपीएम कपड़ों के प्रकार पर भी निर्भर करता है। जैसे शर्ट या कुर्ते जैसे हल्के कपड़ों के लिए आरपीएम 300-500 होता है, जबकि जीन्स के लिए आरपीएम करीब 1000 होता है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।